Hello friends, welcome to our channel. Friends, आज के हम वीडियो में बात करेंगे, अभी आप देख सकते हैं स्क्रीन पर pm internship yojana जो कि अभी बहुत चर्चा में है। और फ्रेंड्स, इसके बारे में आप सभी को भी जानना चाहिए और ये आप सभी के लिए हो सकता है बहुत ही हेल्पफुल हो, आपके लिए नहीं तो आपके भाई बहनों के लिए। सारी इन्फॉर्मेशन हम इस वीडियो में बहुत ही सेपरेट तरीके से जानेंगे। साथ ही साथ आप सभी को आ, salary क्या होगी, प्रोसेस क्या रहने वाला है, ठीक है। इसमें आपको जीरो इन्वेस्टमेंट है ना, आप सिंपली कह सकते हैं, प्लस आपको सर्टिफिकेट भी मिलने वाला है। अब प्लस ये आ जाता है कि क्या डिप्लोमा वाले भी ये फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, तो बिल्कुल क्वालिफिकेशन में तो यही दिया है और सारी चर्चाएं हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो सबसे पहले आप क्या करिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए और, और हाँ, वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, बहुत ही हेल्प मिलती है आपके एक लाइक से। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। देख सकते हैं फ्रेंड्स, सबसे पहले हमने ये जो आपका ये pm internship yojana 2024 है, पहले ही बजट में ये मेंशन कर दिया गया था, है ना। तो अब उसी प्रकार से ये पाँच साल की आपकी योजना होने वाली है और गवर्नमेंट का ये टारगेट है कि लगभग एक करोड़ युवाओं को इसका लाभ मिले, है ना। इस internship का यही मेन टारगेट है, मेन मकसद है कि जो बेरोजगार युवा हैं और कहीं ना कहीं फ्रेंड्स उनके लिए बहुत ही हेल्प करेगा। जैसे आपने देखा होगा पॉलिटेक्निक, आईटीआई करके, मतलब अगर हम बात करें तो उनके पास पैसा नहीं होता है ना कि वो कहीं जाके एक साल के लिए जो भी है वो काम सीख सकें, है ना, प्रैक्टिस कर सकें, internship कर सकें, तो उनके लिए बिल्कुल फ्री। और उनके लिए ही नहीं, अगर आप दसवीं पास है, बारहवीं पास है, डिप्लोमा पास है, तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि इसमें लगभग 500 कंपनी जो है इन्वेस्ट कर रही हैं, है ना, आपको अपॉर्चुनिटी मिलने वाला है। तो सिंपली ये बात हो गई। salary की बात करें तो लगभग टोटल बात करें तो आपको छाछठ हज़ार, छाछठ हज़ार कैसे, पर मंथ आपको पाँच हज़ार दिया जाएगा, है ना। पर मंथ आपको सरकार आपको पैंतालीस सौ देगी और जिस कंपनी मतलब जो कंपनी आपको अलॉट करेगी, जो आपका जो है internship कराएगी, वो आपको पाँच सौ रुपये देगी पर मंथ। तो आप सिंपली कह सकते हैं आपको बस जाना है, आपको अलॉट कर दिया जाएगा जैसे ही आप फॉर्म फिलअप करते हैं तो, ठीक है। फॉर्म कैसे फिलअप करना है, क्या है प्रोसेस, अगर आप चाहते हैं तो इसके बारे में भी वीडियो आप सभी को देखने को मिल जाएगा। घर बैठे ही आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, है ना। तो ये बात हो जाती है। और लगभग, और अगर आप आ, मतलब एक साल अगर ये आप सीख लेते हैं तो टोटल मतलब एक साथ ही आपको छः हज़ार रुपये और एक्स्ट्रा दिए जाएंगे। तो टोटल पर मंथ मतलब बारह मंथ आप बारह पचे आप साठ कर सकते हैं प्लस सिक्स, ठीक है। तो वो आपका पूरा टोटल छाछठ हज़ार रुपये आपके बैंक खाते में आने वाले हैं, ठीक है। और आपको सबसे अच्छी बात है पैसे भी मिल रहे हैं, प्लस आपको सीखने का मौका भी मिल रहा है, तो और क्या चाहिए, है ना, सबसे पहली बात। उसके बाद से क्वालिफिकेशन की बात करें तो टेन प्लस टू, यानी कि अगर आप हाई स्कूल किए हैं या फिर मान लीजिए आपने ग्रेजुएशन भी किया है अगर आपने किसी भी स्ट्रीम से, ये कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस डिग्री है तो आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने आईटीआई कर रखा है तब भी आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपने डिप्लोमा कोर्स किया है, जैसे डीएलएड भी डिप्लोमा कोर्स में ही आता है, तो अगर आपने ये भी कोर्स किया है तो बिल्कुल आप इसके लिए एलिजिबल हैं, फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। डिप्लोमा, डिग्री सब कुछ आप सभी के लिए, पॉलिटेक्निक सब कुछ मेंशन किया गया है, ठीक है। उसके बाद से एक अवधि जो आपका ड्यूरेशन होगा वो कितने टाइम तक जो है आप सभी को internship यानी कि करना होगा, तो वो 12 मंथ यानी कि सिंपल कह सकते हैं एक साल के लिए आपकी ये internship होने वाली है, जिसमें आप सभी को salary प्लस सीखने का मौका दिया जाएगा, प्लस आपको एक प्रमाण पत्र भी दिया जाएगा, सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा, ताकि अगर आप कहीं भी जॉब करने जाते हैं किसी भी कंपनी में, मान लीजिए होंडा कंपनी आपको अप्रेंटिस करा ली है, है ना, तो अगर आप जाएंगे तो अपना सर्टिफिकेट दिखाएंगे तो कहीं ना कहीं आपको प्राथमिकता मिलेगी। अगर आप वहीं फ्रेशर होंगे तो फ्रेंड्स कहीं ना कहीं आपको बैक कर दिया जाएगा और जो तजुर्बे वाला कैंडिडेट होगा उसको मौका दिए जाने मतलब दिया जाएगा। तो ये बहुत अच्छा है, अगर आप कहीं भी जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो आपके लिए सर्टिफिकेट होगा आपके पास, सिंपल आप सभी को जॉब मिल जाएगा, ठीक है। तो ये बात हो गई। एज लिमिट की। आ, बहुत सारे कैंडिडेट कह रहे हैं कि एज लिमिट का क्या है, क्या इसमें छूट मिलेगी या फिर कैटेगरी वाइज की बात की गई है कि नहीं की गई है। तो नहीं फ्रेंड्स, इसमें कैटेगरी वाइज की कोई बात नहीं की गई है। सिंपल जो एज रखी गई है वो रखी गई है 21 से लेकर 24 तक के जो वर्ष के जो कैंडिडेट हैं वो इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो देख लीजिए आपकी एज है कि नहीं है। बाकी अगर आपके भाई बहन हैं तो उनको कह दीजिए वो भर दें, ठीक है। जो भी आपके दोस्त फ्रेंड्स हैं, ऐसा तो है नहीं कि आपके घर में कोई होगा नहीं अगर आपका एज अपर हो गया है तो, तो सिंपल उनको ये मौका दिया जाएगा, एज में कोई भी एक्स्ट्रा छूट नहीं दी जा रही है, ठीक है। अब देखिए इसमें कुछ फ़ायदे भी हैं। सबसे पहले आपको salary मिलेगी, सीखने का जो है तजुर्बा आपको मिलेगा, साथ ही साथ आपको इंश्योरेंस पॉलिसी भी दी जाने वाली है। जी हाँ फ्रेंड्स, जो है pm internship yojana के तहत आपको इंश्योरेंस पॉलिसी भी दी जाएगी। किसके तहत? तो ज्योति बीमा योजना और सुरक्षा बीमा योजना के तहत आपको इंश्योरेंस पॉलिसी भी दी जा रही है सरकार की तरफ से। तो और क्या चाहिए और आप क्या लोगे, हाँ बताइए, ठीक है। घर बैठे आपको सीखने का मौका मिल रहा है, आपको कंपनीज अलॉट हो जाएंगी, आपको वहाँ जाके सीखना होगा, है ना, बाकी कोई दिक्कत नहीं होगा। और इसमें कुछ कंडीशन में रखी गई हैं, जैसे कि मान लीजिए अगर आपके घर कोई सरकारी जॉब करता है तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे, है ना, क्योंकि ऑलरेडी गवर्नमेंट जॉब है तो आप फॉर्म नहीं फिलअप कर सकते। साथ ही साथ अगर आपके फैमिली में कोई 8 लाख से ज़्यादा कमाता है तो वो भी जो है फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो ये कुछ कंडीशंस हैं जो कि आप देख सकते हैं। जैसे कि पहले आया था ना एक योजना, कौशल विकास योजना, I hope कि आपने देखा होगा, उससे भी बहुत सारे कैंडिडेट को लाभ हुआ था। और इस बारे भी कुछ, क्योंकि इस बारे ना पहले तो कोई जानता वगैरह नहीं था, लेकिन अभी ये बहुत ज़्यादा चर्चित में है, तो बिल्कुल आप अप्लाई करिएगा। और इससे रिलेटेड कोई और भी आपको डाउट हो रहा है ना, तो आप नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करिएगा, आपका रिप्लाई दिया जाएगा।
ठीक है। तो बाकी आप सभी कर सकते हैं, बस आप अपना एज क्राइटेरिया देख लीजिएगा और ये पूरा, पूरा प्रोफॉर्मा रहने वाला है। तो I hope कि आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी हो तो लाइक करके जाइएगा, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, take care.